श्री अमरनाथ यात्रा की औपचारिक शुरुआत हो चुकी है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अमरनाथ की प्रथम पूजा की। इस बीच उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए।
आज पवित्र ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन बाबा बर्फानी बाबा अमरनाथ जी की प्रथम पूजा प्रारंभ हुई। एक जुलाई से देश भर के श्रद्धालु इस पवित्र यात्रा के लिए आएंगे। श्री अमरनाथ श्राइन बोर्ड यात्रा को सुगम बनाने के लिए हर कोशिश कर रहा है। जम्मू कश्मीर प्रशासन भी उस व्यवस्था को समुचित ढंग से चलाया जा सके इसकी पूरी तैयारी में है और यात्रा इकतीस अगस्त रक्षाबंधन के दिन समाप्त होगी। मैं जम्मू कश्मीर के सभी निवासियों से भी निवेदन करना चाहता हूं, जिस तरह से यहाँ के स्थानीय निवासी हर वर्ष इस यात्रा में अपना पूरा सहयोग देते हैं, इस साल भी पूरा सहयोग देंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि देश भर के जो श्रद्धालु आएंगे वो एक अच्छा अनुभव लेकर के जाएंगे। स्वाभाविक रूप से जब यात्री आते हैं तो स्थानीय लोगों को भी रोजगार के बहुत सारे अवसर उपलब्ध होते हैं। मैं समझता हूं कि यात्रा में जितने ज़्यादा से ज़्यादा श्रद्धालु आएंगे, यहाँ के लोगों की इकॉनमी और बढ़ेगी।
तो अगर रोड की बात करें, रोड सब ठीक है अभी?
और रोड, ये सच है कि इस साल बर्फबारी बहुत हुई है, लेकिन बी आर ओ ने काफ़ी अच्छे ढंग से काम किया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले कुछ दिनों में रोड पूरी तरह से ठीक हो जाएगा।
बता दें कि amarnath yatra एक जुलाई से शुरू होगी। ये यात्रा रक्षाबंधन वाले दिन इकतीस अगस्त तक चलेगी। यात्रा के लिए पूरे देश में पंजीकरण सत्रह अप्रैल से शुरू हो गया है।